आपने उनकी भी बात सुनी। आपको लगता है कि कोई समाधान, कोई रास्ता निकलेगा?
देखिए, एक एक बातें मैं दोनों नेताओं की करूंगा। एक ने कहा कि बिल में, कानून में काला क्या है, कोई बताए जो विरोध कर रहा है। बात कानून के काले की नहीं है, दिल के काले की है। कानून कागज में चाहे जैसा लिखा हो, दिल में क्या है, उसकी मंशा क्या है। दूसरा, राकेश टिकैत ने कहा कि विपक्ष उठ खड़ा हो, आंदोलन करे, जेल भर दे। अब ये दो बातें आज निकली हैं बहुत महत्वपूर्ण, और इस देश में अब ये देखना है कि विपक्ष राकेश टिकैत और किसानों के आह्वान पर अब जेल भरो आंदोलन कब शुरू करता है।
अब कहाँ इस ठंड में जेल वोल भिजवाओगे किसी को?
दूसरा, नहीं, एक आदमी सत्तर दिन से बैठा है, कुर्ता उसका यहाँ मलमल का पहनते हैं, वहाँ काला मैला कुचैला और हवा का थपेड़ा खाता हुआ, यहाँ हाइजीनिक व्यवस्था देखते हैं लोग खाने पीने में, वो सड़क पर बैठ के खा रहा है। तो राजनीति में त्याग और संघर्ष ये तो करने पड़ेगा। देखिए, सरकारों को रोकने के लिए सड़कों पर उतरना पड़ता है, और जब सड़कें बोलती हैं तो संसद को सुनना पड़ता है।
हम्म।
ये अशोक जी बैठे हैं, ये कह रहे बड़ा दाग लग गया, बड़ा दाग लग गया, इनको दाग की बड़ी चिंता है।
हम्म।
अरे जिसका कुर्ता पैजामा सब पूरा दागदार हो, वो दाग की बात क्या करता है? वॉशिंग पाउडर निरमा से भी नहीं धुलेगा, वो जमाना चला गया।
हम्म।
ब्रजेश जी, आज किसान हमारे देश का गौरव है और सरकार इस देश का आधार है, तो दोनों की इज्जत बच जाए और दोनों का मान सम्मान रहे, यही तो हम लोग चाहते हैं और इसी के लिए हम आप अनुरोध कर रहे हैं।
जी, हम्म।
लेकिन जिनको धनिया और पुदीना का अंतर नहीं पता भाई, वो ज्ञान देते हैं किसान बिल पर। समस्या इस बात की है। अब मैं इनसे बोल दो कि जाओ ले आओ जरा धनिया, तो पता लगा पुदीना खरीद ली है। तो ये बहुत हमारे समाज की विडंबना है।
हम्म।
आज वक्त कम है, मैं स्थिति समझ रहा हूं, लेकिन आज जो राकेश टिकैत ने कहा है कि विपक्ष कुछ दम दिखावे, देखिए पूर्वांचल का किसान इस आंदोलन में कम जा रहा है, उसकी कुछ मजबूरियां हैं।
जी,
रात में गेहूं बोया है, ये सांड और नील गाय सब गेहूं चट डाल रहे हैं गांव में, तो पूरी रात तो किसान पूर्वांचल में एक गाय और सांड रखा होता है। अब दूसरा उसके सामने संकट यह है, फसल पैदा नहीं होगी तो आंदोलन में कैसे जाएगा, छोटे छोटे खेत हैं, कमजोर किसान है पूर्वांचल का।
देखिए ग्राउंड के पत्रकारों की ये समझ होती है जो हम लोग स्टूडियो में बैठ के नहीं समझ पाते।
लेकिन
जी वीरेंद्र जी।
लेकिन उसके सामने वो मन से साथ है टिकैत के।
और टिकैत वही है जो अपनी बात पर टिका रहे। तो टिकान बोले हुए हैं टिकैत जी।
जी।
आगे देखिए क्या होगा। आज साहित्य में कुछ ऐसी चीजें कहूंगा जिनको सुन के आपको मजा आएगा। गरीब रोटी मांग रहा है, किसान हक मांग रहा है, सरकार खून चूस रही है, चमचे अफवाह फैला रहे हैं, बेरोजगार भूखे मर रहे हैं, युवा संघर्ष कर रहे हैं।
हम्म।
और मामा ने सिर्फ मामू का विकास किया, मामा ने सिर्फ जनता को मामू बनाया, विकास पैदा नहीं हो पाया, बेरोजगार ही बेरोजगार हो गया। और मेरे देश को देखो ये क्या हो गया।
बहुत बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद। इस कार्यक्रम में मैंने आज एक।